हेलो गाइस वेलकम बैक अगीन टो आवर यूटूब चैनल एंट्रोड एंसी और आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ Realme GT New 3 स्मार्टफोन के बारे में दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने आप लोग को Realme GT New 3 के बारे में बताया था बट उस टाम जिसके स्पेस्फिकेशन वागे रहते वो लगबग में कंफर्म नहीं हुए थे बट अब जाके Realme GT New 3 का जो स्पेस्फिकेशन है वो कंफर्म हो चुका है सैडो लीक करके एक जाने माय टिप से हैं दोस्तों उन्हें Realme GT New 3 का जो फ्रंट का डिजाइन है वो भी रिवेल कर दिया है तो आज के इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ Realme GT New 3 के स्पेस्फिकेशन के बारे में इसका क्या प्राइस होगा और ये स्मार्टफोन के स्टेट तक लॉंच होगा तो प्लीज उस वीडियो को एंड तक देखेगा वीडियो चल लगता है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दिजेगा और शेयर कर दिजेगा और चैनल को सब्स्क्राइब करना मत बूलेगा दोस्तों तो सबसे पहले बात करते हैं Realme GT New 3 के डिस्प्ले के बारे में यहाँ पे आपको 6.7 इंच का Full HD Plus Super AMOLED बार दिस्प्ले देखनी को मिलेगा और फोन के टॉप मिडिल में आपको स्मॉल पंच ओल नॉस देखनी को मिल जाएगा जो बॉटम के बेजल से और जो साइट के बेजल से वह काफी ही आपको थीन देखनी को मिलेंगे जिसके वाज करें तो रेल साइट से आपको ट्रिंपल रे क आमाया का सेट अप मिलेगा जो कि ट्रेंगल से मीट में पिक्सल का मिलेगा यहाँ पे आपकों का सॉनी का Amazon 8 डवारच को यहाँ देखनी को में जाएगा फ्रेंट के दरप से स्मार्टफोन में आपको 16 Megapixel का Selfie Camera देखने को मिल जाएगा दोस्तो परफॉर्मेंस की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको MediaTek का Dimensity 8100 वाला चिपसेट देखने को मिलेगा दोस्तो जो कि MediaTek मार्च के मंथ में लांच करने वाला दोस्तो और Realme GTA New 3 जो है यह पहला स्मार्टफोन होगा जहाँ आपको MediaTek का Dimensity 8100 वाला चिपसेट देखने को मिलेगा दोस्तो ऐसा लीग बताया जाड़ा है साथ ही आपको Octa Core 2.8 GHz का प्रसेटर देखने को मिलेगा और जो GPU है वो आपको Mali G510 का देखने को मिल जाएगा साथ ही इस स्मार्टफोन में आपको Android 12 जो Watt of the Box देखने को मिलेगा विध Realme UI 3.0 के साथ RAM और विंट की बात करें तो यहाप आपको 8 GB और 12 GB का LPDDR5 RAM वर्जन देखने को मिलेगा साथ ही आपको 128 GB और 256 GB वाला इंटर्वेज बडिन देखने को मिल जाएगा बैटर की बात करें तो इस स्मार्टफोन में आपको 5000 mh का बैटर देखने को मिलेगा दोस्तों और साथ ही आपको 150 Watt का फास्टेंग का सपोर्ड देखने को मिलने वाला ऐसा लीक बताया जाएगा कि इस स्मार्टफोन आपको 1500W का जो है वह चार्जर देखनी को मिलेगा प्राइस की बात करें तो स्मार्टफोन का जो स्टार्डिंग वेंट का प्राइस होगा दोस्तों 8GB RAM को 23rd March को लॉंच कर सकता है अब देखते हैं कि यह स्मार्टफोन की स्टेट तक लॉंच होता है फिलाल आगे चलके मुझे पता चलेगा तो मैं आप लोग साथ जो शेर करूंगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही रखते हैं आशा करता हूं कि आप लोग को यह वीडियो बाइ